हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल दे आज की इस टूडियम में हम NCL यानि की जो नोर्थन कॉल फिल्ड लिमिटेड है जो की कोल इंडिया की एक सबसेडरी है उसमें अपरेंटिस ट्रेनी के लिए जो वेकेंसी आई भी है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले जो अपरेंटिस की वेकेंसी है ये आईटियाई वालों के लिए आ रही है जैसे की इलेक्टरिशन के लिए हो गई, वेल्डर के लिए हो गई, फिर फिटर के लिए हो गई और ये Colinidia की लगभग सब subsidiaries में आ रही हैं कि Colinidia आजकल बहुत सारे ITI वालोग वो अपरिन्टिस की जो training है एक साल की वो करवा रहा है तो ये हर subsidiary में ये vacancies आ रही है इसे दो फाइदे हो रहे हैं एक तो जो लोग एक तरह से जो ITI से पास है उनको training मिल जा रही है और दूसरी जो पोल इंडिया के पास manpower का skilled manpower का crunch है एक टाइप से उसकी भी दिक्कत कुछ हद तक दूर हो जा रही है तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि यह vacancy NCL में आयो हैं कितनी vacancy हैं कहां पर है और किन के लिए हैं तो अग के लिए यह vacancy हैं तो यह vacancy कितनी कितनी हैं अगर हम welder की बात करें जो गैस और electric welder है उनकी अगर बात करें तो उनकी अगर बात करें तो यहां पर total 100 vacancies हैं और यहां पर कितनी ट्रेनी की जो ट्रेनी की जो टाइम लाइन है वो एक साल के लिए ट्रेनी है फिर अगर हम electrician की बात करें यहां पर 254 जो है वो unreserved vacancies हैं फिर उसके बाद OBC के लिए 75 फिर उसके बाद अगर हम बात करें S.C. के लिए तो 71 ओर अगर हम S.C. के लिए बात करें 100 और यहां पर total 500 vacancies हैं और उसके दाप Michaस Fitter णके लिए total 800 vacancies हैं और मोटर-vEcanic की बात करतेथ हैं तो यहां पर 100 total vacancies हैं तो यह यह तो किद Grid है अब इन के लिए क्या-क्या qualification required है तो अगर हम qualification required की बात करें तो अगर हम welder की बात करें तो उसके लिए आपके पास आठ्वी और ITI होनी चाहिए welder में किसी भी NCVT या SCVT से यानि कि ये national और state level के जो जिनकी एक तरह से जो जिनकी माननेता प्राप्त है NCVT और SCVT जो ITIs है उन पास 10th और ITI होनी चाहिए किसी भी NCVT या SCVT जो UP और MP में जो ITIs है उन से फिर अगर फिटर की बात करें तो आपके पास 10th क्लास के साथ-साथ ITI होनी चाहिए फिटर ट्रेड में NCVT या SCVT से जो ITIs है UP और MP में उसके बाद motor mechanic की अगर बात करें तो आपके पास 10th और ITI हो होनी चाहिए motor mechanic trade में और उसके बाद NCVT या SCVT से यह होना चाहिए और सभी इसमें क्या है कि आपको जो जो general और OBC candidate है उनके लिए 50% marks होने चाहिए जो आपने ITI की है और अगर हम SCST की बात करें तो वहाँ पर 45% marks भी चलेगे फिर उसके बाद आपके पास यह जो सारी qualification है जितनी भी सारी qualification की बात की गए यह 36 यानि कि 30 June 2021 तक आपके पास सारी की सारी होनी चाहिए तब ही आप eligible है इन vacancies के लिए उसके बाद अगर हम कुछ और चीजे बात करें तो आपकी age का जो criteria है मैंने बाता है 36 2021 तक होना चाहिए आपकी minimum age 16 होनी चाहिए और maximum age 25 होनी चाहिए और अगर हम SCST के case के लिए बात करें तो 5 साल की छूट और मान सकते हैं आप इसमें तो यह 29 यर तक हो गया और OBC के लिए 3 साल की छूट यारी 27 साल तक हो गया तो यह सब यहां पर age criteria है फिर उसके बाद आपको कहां पर यह सब चीजे कैसे आपको यह apply करना है तो आपके पा आपको upload करनी है उसमें आपकी फोटो फिर आपका जो signature है फिर आपके father mother का signature आईटी आई की जो मार्कशिट जो आपके सारे जो certificates है फिर उसके बाद आपका 10th की मार्कशिट या 8th की मार्कशिट फिर pen card अधार card फिर आपका जो cash certificate है फिर आपका जो bank account है यह सब जीजे आप आपको upload करनी है फिर उसके बाद तो आपको NCL की जो website है वहाँ पर जाके NCL जो apprentice जो training है उस पर जाके आपको यह सब चीजे को click करना है और वहाँ पर आपको यह सब चीजे upload करनी है और form को fill up करना है तो यही सब चीजे हैं इसमें और इसके अलाब को मैं आपको date बता जेता 2021 से और जो apply करने की end date है वो 9 जुलाई और 5 बजे तक है तो यह आपको इन पर इस NCL की जो website है वहाँ पर जाके आप apply कर सकते हैं और अगर आपको कुछ और ज्यादा जानकारी चाहिए तो यह आपको यह email है और यह जो GM है वहाँ का office का number है वहाँ पर क्लिक कर आपको इसके लिए आपको stipend भी मिलने वाला है stipend के पर्डिकलर साथाथ हजार अमाउंट रहती है जो कि आपको हर महीने मिलने वाले है तो इसके लिए आप apply कर सकते हैं इसके लाव अगर आपको कुछ और जानना है तो आप comment box में जान सकते हैं